दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं डार्क सर्कल के ट्रीटमेंट के बारे में। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा उसके क्या-क्या कारण हो सकते हैं और आप उस पर क्या चीज़ लगा के, कौन सी मेडिसिन लगा के और कौन सी मेडिसिन पी के आप उसको ठीक कर सकते हैं। तो डार्क सर्कल एक बहुत कॉमन सी समस्या है जो कि आजकल देखने को मिल जाती है। सिंपली आंखों के चारों तरफ काले घेरे बन जाने, इसको मेडिकल टर्म में डार्क सर्कल बोला जाता है। अब डार्क सर्कल कोई ऐसी खतरनाक बीमारी नहीं होती है, ये हमारी बॉडी को इंडिकेट करती है कि बॉडी के अंदर कोई समस्या चल रही है, कोई बीमारी चल रही है, जिसकी वजह से बॉडी के ऊपर ये साइन आ रहा है कि पेशेंट के अंदर कोई ना कोई प्रॉब्लम जरूर चल रही है। तो बीमारी को ठीक करने के लिए डॉक्टर को भी और पेशेंट को भी ये समझना बहुत ज़रूरी होता है कि वो क्या कारण है जिसकी वजह से प्रॉब्लम सामने आ रही है। तो कारण में मैंने इसको दो में डिवाइड किया है, आप इसको बिल्कुल ध्यान से सुनिए तभी आपको सारी चीज़ें समझ में आएंगी। दो में डिवाइड किया है, पहला आता है कि आपकी बॉडी के अंदर कोई डिजीज़ कंडीशन है, सेकंड है लाइफ स्टाइल में प्रॉब्लम आपकी है। तो सबसे पहले पॉइंट की तरफ चलेंगे जो कि डिजीज़ कंडीशन, मतलब किसी बीमारी की वजह से आपकी बॉडी में ये प्रॉब्लम हो रही है। सेकंड जो मैंने आपको बताया life style error. Life style error का मतलब है कि लाइफ स्टाइल की वजह से आपकी बॉडी के ऊपर ये साइन आ रहा है। तो डिजीज़ कंडीशन में सबसे पहले हम देखते हैं एनीमिया, मतलब कि पेशेंट को लंबे समय से खून की कमी चल रही है, पेशेंट एनीमिक है, तो उसकी वजह से प्रॉब्लम उसको हो सकती है। सेकंड आता है इसमें C F S, chronic fatigue syndrome. Patient बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो चुका है, किसी स्पेसिफिक बीमारी के बाद पेशेंट बहुत कमज़ोर हो चुका है, पतला हो चुका है और चारों तरफ उसके सर्कल्स बन रहे हैं। पेट में कीड़े होने के बाद भी अगर लंबे समय तक पेट में कीड़े हैं तब भी इस तरह के लक्षण सामने आते हैं। सेकंड आता है महिलाओं में एक्सेस मेंस्ट्रुएशन अगर उनको हो रही है, पीरियड्स ज़्यादा हो रहे हैं, एनीमिक हो रही हैं, तो बार-बार उनको ये समस्या अगर कंटिन्यू में बनती है तो ये साइन उनकी बॉडी में आता आता है। जो लोग एक्सेसिव मास्टरबेशन करते हैं, मेल एक्सेसिव मास्टरबेशन करते हैं या फिर एक्सेस सेक्स करते हैं, उसके बाद भी इस तरह की समस्या सामने आती है। नेक्स्ट कंडीशन आती है दोस्तों स्ट्रेस और डिप्रेशन। अगर पेशेंट बहुत लंबे समय से मानसिक तनाव से गुजर रहा है तो वहाँ पे भी इस तरह का साइन देखने को मिल जाता है। दोस्तों बात करते हैं लाइफ स्टाइल एरर में कौन-कौन सी चीज़ें हो सकती हैं जो कि डिस्टर्ब कर रही हैं। सबसे पहला आता है स्लीप लेस, मतलब कि आप बहुत कम सोते हैं, सात आठ घंटे की नींद से भी आप बहुत कम सो रहे हैं, केवल आप चार पाँच घंटे सो रहे हैं और लगातार में आप ऐसा करते हैं तो ये साइन आपके चारों तरफ देखने को मिल सकता है। नेक्स्ट आता है दोस्तों इसके अंदर आप मोबाइल का बहुत ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं, आप लगभग दिन में आठ से दस घंटे मोबाइल चलाते हैं, उसकी वजह से भी आपकी बॉडी के अंदर ये साइन देखने को मिलता है। नेक्स्ट आता है दोस्तों इसमें सन एक्सपोजर और पॉल्यूशन, मतलब आप सूरज का काम बहुत ज़्यादा कर रहे हैं कि धूप में रह के आपको काम बहुत ज़्यादा करना पड़ रहा है, या फिर आप किसी पॉल्यूटेड एरिया में रहते हैं कि पॉल्यूशन वहाँ पे बहुत ज़्यादा है, तो उसकी वजह से भी आपकी बॉडी के अंदर ये साइन आ सकता है। नेक्स्ट आता है दोस्तों इसमें डिहाइड्रेशन, मतलब आपकी बॉडी के अंदर पानी की कमी हो गई है, बहुत ज़्यादा तेज़ धूप है बट आप पानी नहीं पीते हैं और लंबे समय तक ऐसा चलता है तो आपकी बॉडी के अंदर ये साइन आ सकता है। नेक्स्ट और लास्ट आता है दोस्तों इसमें एडिक्शन।
एडिक्शन में अगर आप स्मोकिंग करते हैं या फिर आप अल्कोहल का ज़्यादा यूज़ करते हैं तो उन लोगों के अंदर भी इस तरह के साइन देखे गए हैं। या फिर जो लोग ज़्यादा एक्सेस ड्रग का यूज़ करते हैं, कोई भी ड्रग का यूज़ करते हैं, उसकी वजह से भी ये साइन पेशेंट के अंदर देखने को मिले हैं। दोस्तों चलिए हो गए कारण की बात, इनमें से आपको देखना होगा कि क्या कारण आपकी बॉडी में अंदर चल रहा है। तो दोस्तों हमेशा की तरह बीमारी को ठीक करने के लिए आप केवल बीमारी का जो कारण है, ट्रीट the cause, आप उसको ठीक कर लीजिए, आपकी जो प्रॉब्लम है वो ठीक हो जाएगी। जैसे कोई पेशेंट है, उसके पेट में कीड़े हैं, उसको आप कीड़े की मेडिसिन दीजिए, पेशेंट ठीक हो जाएगा। कोई डिप्रेशन वाला, स्ट्रेस वाला पेशेंट है, उसको आप रिलैक्स दीजिए, जब वो मानसिक रूप से ठीक होगा तो फिजिकल कंडीशन भी उसकी ऑटोमेटिकली ठीक हो जाएगी। कोई पेशेंट एनीमिक है, आप उसको हीमोग्लोबिन बढ़ाने की मेडिसिन दीजिए, कोई भी मेडिसिन दीजिए, होम्योपैथिक, आयुर्वेदिक या फिर कोई भी आप मेडिसिन दे सकते हैं जिससे उसकी बॉडी के अंदर खून की मात्रा बढ़े तो पेशेंट वो ठीक हो जाएगा। तो इसी तरीके से जो भी उसका कारण है, पेशेंट को देख के, कारण ढूंढ के उसके हिसाब से मेडिसिन देंगे तो वो ही दवाइयाँ ज़्यादा सफल होती हैं। कॉमन होम्योपैथिक थेरेप्यूटिक मैं आपको इसमें एक मेडिसिन बता देता हूँ। एक मदर टिंचर आता है, आप चाइना मदर टिंचर लाइए। चाइना मदर टिंचर ये बहुत सारी चीज़ों को कवर करके चल रहा है, पेशेंट के अंदर मल्टीपल्स प्रॉब्लम भी हैं तो भी उसको ठीक करेगा। तो चाइना मदर टिंचर लाइए, सौ डेढ़ सौ रुपये का आपको मिल जाएगा। पीने की शीशी लाइए, इसकी 10 से 15 बूंदें दिन में 3 बार थोड़े से पानी में डाल के आप पेशेंट को पिलाइए। 10 से 15 बूंदें लीजिए, खाने के 20 मिनट बाद पेशेंट को कंटिन्यू में आप पिलाइए ताज़े पानी में डाल के। लगभग 1 से 2 महीने तक कंटिन्यू में आप इस दवाई को लीजिए, आपकी बॉडी के अंदर बहुत अच्छे अच्छे सुधार आएंगे और ये जो डार्क सर्कल्स हैं ये धीरे धीरे करके ठीक होने शुरू हो जाएंगे। इसके अलावा पेशेंट अगर बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम में है तो आप एलोपैथिक मेडिसिन भी साथ में चला सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। यह दोस्तों पहली मेडिसिन चाइना मदर टिंचर किसी भी कंपनी का आप ले सकते हैं। बात आती है लगाने के लिए आपको कौन सी मेडिसिन यूज़ करनी है। तो दोस्तों होम्योपैथी में एक स्पेसिफिक मेडिसिन आती है लगाने के लिए, आप देख सकते हैं सन्नी आई अंडर क्रीम। ये बहुत अच्छी क्रीम है, ये आंखों के डार्क सर्कल को ठीक करने के लिए ही बनाई गई है। तो आप इस तो देखा जाए बैक्सन कंपनी इसको बनाती है, सन्नी हर्बल्स के नाम से बनाती है। Minimise dark circles and fine lines around the eyes. अगर आपके आंखों के चारों तरफ डार्क सर्कल्स हो गए हैं, कालापन हो गया है, ये उसको ठीक करने के लिए है। इसको लगाने का तरीका मैं आपको बता देता हूँ। जनरली आप इसकी बिल्कुल थोड़ी सी क्वांटिटी ले लीजिए, जितने एक चने के दाने के बराबर एक पीस होता है आप उतना इसका क्रीम ले लीजिए। इसके अंदर एक डिब्बी निकलेगी, आप देख सकते हैं इस तरीके की डिब्बी निकलती है इसके अंदर। इसको आप ले लीजिए, बिल्कुल थोड़ी सी क्वांटिटी में ले लीजिए और आंखों के चारों तरफ जहाँ जहाँ पे आपको प्रॉब्लम है उस जगह पे आपको लगाना है, सर्कुलर मोशन में लगाना है, ठीक है। ये छोटी सी डिब्बी निकलेगी और बहुत लंबे समय चलेगी, लगभग 2-3 महीने चलेगी और इतने में आपकी जो कंडीशन है वो लगभग 50-60% इससे ठीक हो जाएगी, ठीक है। दिन में 2 बार इस्तेमाल कीजिए, बिल्कुल थोड़ी सी मात्रा लीजिए, आंखों के नीचे लगा लीजिए, सर्कुलर मोशन में आप इसको लगाइए, ठीक है। सर्कुलर मोशन में आप इसको लगाइए, दिन में 2 बार इस्तेमाल कीजिए, ठीक है। रात को सोते समय इस्तेमाल कर लीजिए, दिन में आपको जब भी समय मिल रहा है उस समय आप इसको इस्तेमाल कर लीजिए।
कस के रगड़ना नहीं है, इस चीज़ का आपने ध्यान देना है। हल्के से आप रब कीजिए बस, और सुबह को ही चेहरा धो लीजिए आप, ठीक है। बस इस मेडिसिन को आप लगाइए और इसको आप लाएंगे लगभग 180-190 रुपये तक के आपको मिल जाएगी, जो कि बहुत लंबे समय चलेगी, ठीक है। तो बस ये लगाने की मेडिसिन है, पीने की मेडिसिन चाइना मदर टिंचर मैंने आपको बता ही दिया है। और जो मेन इंपॉर्टेंट पार्ट है कॉजेज़ का, कि बीमारी का क्या कारण है, उसका भी मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बता दिया है। तो कारण ढूंढिए, ट्रीटमेंट मैंने आपको दे दिया है, आप इससे ठीक हो सकते हैं। दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही। Thank you so much.